नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। 9 जनवरी सफला एकादशी, तुलसी पर चढ़ा दें यह एक चीज, दरिद्रता भूल जाएगी आपके घर का रास्ता। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों 9 जनवरी 2021 आज शनिवार का दिन है और आज सफला एकादशी है। जी हाँ दोस्तों, कितना शुभ संयोग बन रहा है, यानी एक बेहद शुभ संयोग। और तुलसी पर यह एक चीज चढ़ा दें जिससे कि माता लक्ष्मी जी सदैव आपके घर में वास करे और धन का अंबार लग जाए। दोस्तों, जीवन में भला किसे धन की चाहत नहीं होती है, कौन नहीं चाहता कि उसके घर में खूब सारा धन हो, उनके यहाँ माता लक्ष्मी जी का वास हो और जीवन पर्यंत सुख सुविधाओं का यानी आवागमन रहे और अवश्य आए। लेकिन जब लक्ष्मी आती तो हैं पर साथ में चली भी जाती हैं, यानी कि आपके घर में धन आता है चला भी जाता है। आप परिश्रम बहुत कर रहे हैं और लेकिन धन टिकता नहीं है और धन कहाँ खर्च हो रहा है। तब ऐसे में एक छोटा सा प्रयोग करें ताकि जीवन की तमाम परेशानियों से आपको मुक्ति दिलाएगा। हालाँकि आज हम आपको उसको बताएँगे और आज आपके भाग्य को चमकाने वाले उपाय को बताएँगे, लेकिन तुलसी में ऐसा क्या अर्पित करें कि जीवन के सारे कष्ट मिट जाएँ। लेकिन पहले जब हम आपसे शुरुआत करें तो देखिए, ये भी बता दें कि लक्ष्मी जो माता होती हैं वो घर की महिलाएँ भी होती हैं, क्योंकि घर की जो महिलाएँ होती हैं वो लक्ष्मी का स्वरूप ही होती हैं। अपने घर की साफ सफाई करती हैं, अपने घर की देख रेख करती हैं, समय पर खाना बनाना, समय पर लोगों का यानी सत्कार, सेवा सत्कार करती हैं। और कोई मेहमान आता है तो सबसे पहले उन्हीं का परिश्रम होता है, उन्हीं का सेवा भाव होता है, उन्हें पानी पिलाना, तो सारी चीज़ों पर ध्यान देना। तो वो घर की साफ सफाई करती हैं, हर एक घर की यानी कि देख रेख करती हैं और धन संपदा को कैसे यानी कि अन्न वगैरह को सब कुछ कैसे रखते हैं सब उन्हीं पर रहता है। और तुलसी का विशेष यानी तुलसी माता का विशेष ध्यान भी रखती हैं, इसलिए वो यानी कि लक्ष्मी माता का स्वरूप है। अब हम बात यहाँ कर रहे हैं, चूंकि हमारा टॉपिक है आज का कि तुलसी पर यह एक चीज़ चढ़ा दें तो आपके पास माता लक्ष्मी जी का सदैव वास होगा और दरिद्र दरिद्रता कभी आपके घर में आएगी ही नहीं। अब दोस्तों ऐसी कौन सी चीज़ है? देखिए, तुलसी भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी को बहुत प्रिय है। भगवान श्री कृष्ण यानी कि शालिग्राम को तुलसी अर्पित होती है। तो आपको क्या करना है, आज सफला एकादशी भी है, चूंकि आज यानी श्री कृष्ण जी का सफला एकादशी है और इस दिन श्री कृष्ण के ऊपर यानी कि शालिग्राम के ऊपर तुलसी दल जरूर चढ़ाएं। इससे बहुत ज़्यादा प्रसन्न होते हैं श्री कृष्ण भगवान और भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी की असीम कृपा बनी रहेगी, इससे माता लक्ष्मी प्रसन्न होंगे। तो आज तुलसी दल जरूर श्री कृष्ण के चाहे फोटो हो या शालिग्राम हो या उनकी मूर्ति हो, जरूर चढ़ाएं।
आज तुलसी पर आपको पीले हल्दी के गांठ एक जारा पीले धागे पे बांध के जरूर चढ़ा देना है। इससे माता लक्ष्मी सदैव घर में वास करेगी और दरिद्रता आपके घर से कोसों दूर भाग जाएगी। दोस्तों, क्योंकि पीले वस्तु में भगवान श्री कृष्ण का वास होता है और माता लक्ष्मी जी को भी बहुत प्रिय होता है। अब लक्ष्मी जो हो, यानी कि जो तुलसी होता है, लक्ष्मी का स्वरूप होती हैं लक्ष्मी माता और तुलसी माता, इसलिए आपको तुलसी माता के ऊपर आपको हल्दी की एक चारा गांठ पीले हल्दी में बांध के जरूर करें और एक दीपक जला लें। देखिए, आज के दिन सफला एकादशी है। सफला एकादशी के दिन अगर तुलसी के पौधे पर अगर आप पाँच रुपए के सिक्का चढ़ा दें तो आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी होंगी। और अगर धन नहीं टिकता है तो क्या करें? देखिए, एक दीपक जला दें तुलसी के पेड़ के नीचे और वहीं पर बैठ के एक पीले कपड़े पे आप पांच हल्दी की गांठ और वहीं पर आप एक सुपारी, तीन इलायची, दो लौंग बांध के और थोड़ा सा सिंदूर वहां पर बांध के एक पीले कपड़े पे बांध के रख दें और जब तक दीपक जले यानी कि तब तक उसे वहां पड़े ही रहने दें। और देखिए, वहां पर जब बैठ के आप प्रार्थना करें, अपनी मन की प्रार्थना करें, जो आपके मन की इच्छाएं धन को लेकर, और जब दीपक बुझ जाए तो उसी यानी पोटली को ले जाकर अपने अलमारी या पूजा स्थान पर रख दें। दरिद्रता कोसों दूर भागेगी, सदैव घर में धन का यानी वास होगा, माता लक्ष्मी सदैव वास करेंगे। अब दोस्तों, यह एक चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो आपको चढ़ाना है आज सफला एकादशी के दिन, शनिवार के दिन, तुलसी के पेड़ पे। तुलसी के पेड़ पे आपको क्या करना है, यानी कि आपको पीले पुष्प, ध्यान रखिएगा, आपको पीले पुष्प तोड़ के लाना है और ग्यारह पुष्प मिल जाए, पांच पुष्प मिल जाए या तीन पुष्प मिल जाए, इसको लाके यह एक चीज यानी कि पुष्प को ले आकर तुलसी के पेड़ पे चढ़ा दें। क्योंकि आज सफला एकादशी है और सफला एकादशी भगवान श्री कृष्ण जी का दिन होता है और पीली वस्तु पे, पीले पुष्प पे भगवान श्री कृष्ण, भगवान विष्णु बहुत प्रसन्न होते हैं और जो चीज़ पर भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं वही चीज़ पर माता लक्ष्मी जी प्रसन्न होती हैं और वही चीज़ पर यानी कि तुलसी माता होती हैं। तो तुलसी माता जी के ऊपर आज आपको पीले पुष्प जाके चढ़ा देना है। यकीन मानिए, आपके घर में अगर आप रोडपति हुए हैं तो करोड़पति होंगे और जमकर पैसा आएगा। माता लक्ष्मी जी की कृपा आपके ऊपर सदैव बनी रहेगी। तो दोस्तों, कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखें और जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और उसे शेयर करिए। जय माँ लक्ष्मी।